नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है J.S Bhakte YouTube channel पर, जहां पर मैं आपको लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन देते रहता हूं और साथ ही साथ सभी रिक्रूटमेंट्स की मैं डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देते रहता हूँ। तो आज भी हम इसी तरह एक नए रिक्रूटमेंट की बात करने वाले हैं और वो रिक्रूटमेंट है Indian coast guard recruitment 2020। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ICG recruitment 2020 की बात करने वाले हैं, जहाँ पर Domestic Branch के लिए एज नाविक वैकेंसी निकल के आई है, 10th Entry निकल के आई है 2021 बैच की Domestic Branch में एज नाविक पोस्ट। तो यहाँ पर कौन से कौन से पोस्ट निकल के आई है, क्या पे स्केल दिया जाएगा आपको, सेंटर्स क्या रहेंगे, किस तरह से आपको अप्लाई करना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एलिजिबिलिटी कंडीशंस और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर नाविक Domestic Branch उसमें Cook & Steward इनके लिए वैकेंसी निकल के आई है indian coast guard में as an arm force of the union, arm force के लिए। तो यहाँ पर Eligibility Conditions की हम बात कर लेते हैं और जॉब रिक्वायरमेंट की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप टेंथ पास रहना चाहिए, बस यहाँ पर आप टेंथ पास रहना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स एग्रीगेट आपको रहना चाहिए आपके बोर्ड में। और यहाँ पर जो S C S T category है और जो स्पोर्ट पर्सन रहते हैं, national level sport person candidate, जिनका यहाँ पर फर्स्ट या फिर सेकंड या फिर थर्ड रैंक है, उनके जो स्पोर्ट्स वो खेले हैं उसमें, या फिर ओपन नेशनल चैम्पियनशिप में, या फिर इंटर स्टेट नेशनल चैम्पियनशिप में यदि आप खेले हुए हो और आपके पास कोई फर्स्ट या फिर सेकंड या फिर थर्ड प्लेस है, तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो और आपको यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा, रिलैक्सेशन दिया जाएगा पाँच परसेंट का। तो आप टेंथ पास रहना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर, और तभी आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। और यदि आपके पास कोई स्पोर्ट का सर्टिफिकेट है और S C S T category को यहाँ पर S C S T category candidates को यहाँ पर पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन दिया गया है और above minimum cut off will be given, यानी कि वो कट ऑफ भी आपको यहाँ पर दिया गया है, यानी कि आपको इस तरह से रिलैक्सेशन यहाँ पर इस पोस्ट के लिए दिया गया है। अब बात कर लेते हैं जॉब रिक्वायरमेंट की। तो यहाँ पर दो तरह की पोस्ट निकल के आई है, कुक और स्टीवार्ड के लिए। तो जो रिक्वायरमेंट है कुक के लिए वो है आपको वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन खाना यहाँ पर बनाना पड़ेगा, इंक्लूडिंग मीट प्रोडक्ट्स यहाँ पर इन्होंने बनाया बताया है। और उसी तरह और भी यहाँ पर आपको बताया कि अकाउंटिंग, अकाउंटिंग ऑफ राशन और भी बाकी के ड्यूटीज़ आपको यहाँ पर परफॉर्म करना पड़ेगा आपके टाइम के हिसाब से। और उसके बाद में जो स्टीवार्ड पोस्ट है उन्हें भी यहाँ पर फूड को सर्व करना पड़ेगा ऑफिसर्स मेस एज वेटर्स, यानी कि वेटर्स के लिए वैकेंसी निकल के आई है। Housekeeping, maintenance and accounting of funds, wine and stores handling, preparation of menu, इस तरह से आपको सभी काम यहाँ पर करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो और देख सकते हो और आप इसके बाद में इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर एज लिमिट की बात की गई है तो एज लिमिट यहाँ पर बताया एटीन टू ट्वेंटी टू ईयर्स, यानी कि अठारह से बाईस साल के कैंडिडेट इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर बॉर्न बिटवीन 1 अप्रैल 1999 to 31 March 2003। तो इस कालावधि के बीच में आपका जन्म यहाँ पर रहना बहुत ज़रूरी है और तभी आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर S C S T category को 5 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, ओबीसी कैटेगरी को 3 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। वैकेंसी यहाँ पर बता दी गई है आपको। यूआर यानी कि जनरल कैंडिडेट्स के लिए बीस वैकेंसी है, अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए 5 वैकेंसी है, ओबीसी के लिए 14 वैकेंसी है, एसटी के लिए यहाँ पर 3 वैकेंसी है, एससी के लिए 8 वैकेंसी और टोटल 50 वैकेंसी यहाँ पर निकल के आई है। और जो वैकेंसीज है यहाँ पर वो चेंज भी हो सकती है। तो यदि आप एलिजिबल हो तो इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो, यदि आप इंटरेस्टेड हो तो इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर बात की गई है pay, perks and other benefits, आपको कितना पेमेंट यहाँ पर दिया जाएगा और अदर बेनिफिट्स आपको इस पोस्ट को अप्लाई करने का जो रहने वाले हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं। तो जो पेमेंट आपको दिया जाएगा पे स्केल पे लेवल 3 के हिसाब से वो है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये। ये आपको बेसिक पेमेंट यहाँ पर दिया जाएगा और उसी के साथ साथ आपको यहाँ पर भत्ता दिया जाएगा, अदर अलाउंसेस आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। तो आपको यहाँ पर बेनिफिट्स तो रहने वाले हैं क्योंकि ये गवर्नमेंट की पोस्ट है इसके लिए और आम आर्मी की पोस्ट है इसके लिए यहाँ पर आपको ये बेनिफिट्स यहाँ पर दिए जाएंगे। तो प्रमोशन भी आपका होने वाला है, वो भी यहाँ पर बताया गया है। तब आपको प्रमोशन आपका जब हो जाता है तब इतना पेमेंट यहाँ पर रहने वाला है पे लेवल 8 के हिसाब से। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दी गई है। और साथ ही साथ आपको प्री रिक्विसाइट्स यानी कि आपको free ration and clothing as per rule in vogue, तो इस तरह से फ्री राशन आपको दिया जाएगा, क्लोथिंग भी दिया जाएगा, medical treatments for self and family including dependent parents, तो आपको और आपकी फैमिली को यहाँ पर जो मेडिकल रिक्वायरमेंट्स रहती है वो भी यहाँ पर सपोर्ट की जाएंगे गवर्नमेंट की तरफ से। तो इस तरह से यहाँ पर आपको nominal licence fee government accommodate करेंगे आपकी जो सेल्फ और फैमिली के लिए जो नॉमिनल लाइसेंस फ़ी रहती है वो गवर्नमेंट अकोमोडेशन करेंगे आपकी, और ये बेनिफिट्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसी तरह यहाँ पर canteen and various loan facilities, E C H S medical facilities, सभी फैसिलिटीज़ आपको फ्री रहती है यहाँ पर जब आप इस पोस्ट को अप्लाई करते हो और आप पास हो जाते हो और आप इस नौकरी पे लग जाते हो तब तो आपको प्रमोशन तो मिलता ही है और उसके पहले आपको यहाँ पर बेसिक पेमेंट मिलता है और इतने सारे प्री रिक्विसाइट्स आपको रहते हैं। बात की गई है how to apply, किस तरह से आपको इस पोस्ट को अप्लाई करना है। तो इसकी स्टार्टिंग डेट है 30 नवंबर 2020 से लेकर जो लास्ट डेट है वो 7 दिसंबर 2020 शाम के 5 बजे तक। तो इस जो आपको लिंक दिखाई दे रही है इस लिंक पर जाकर आपको अपॉर्चुनिटीज बटन पे क्लिक करना है और इस पोस्ट को अप्लाई करना है, यहाँ पर स्टार्ट कर देना है।
और यहाँ पर प्रोसेस बताई गई है तो वो आप पढ़ लीजिए। हम बात करते हैं आगे, आपको यहाँ पर ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हो। तो वहाँ पर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन आप करना स्टार्ट कर दोगे तो आपको वहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल ही जाएंगी और आप उसे फिलअप कर सकते हो और वीडियो भी देख सकते हो यूट्यूब पर यदि आप देखना चाहते हो तो। तो लास्ट डेट है इसकी सेवन्थ दिसंबर 2020। यहाँ पर सेंटर्स बताए गए हैं आपके स्टेट के हिसाब से, आपके जोन के हिसाब से यहाँ पर सेंटर्स आपको बताए गए हैं। तो northern zone, northern eastern zone, eastern zone, western zone. तो इस तरह से महाराष्ट्र के कैंडिडेट्स के लिए मुंबई, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश कैंडिडेट्स के लिए वेस्टर्न जोन में आता है। तो यहाँ पर सेंटर्स बताए गए हैं स्टेट वाइज। तो आगे यहाँ पर बात की गई है आपके मेडिकल एग्जामिनेशन की, पीएफटी एग्जामिनेशन की, सिलेक्शन प्रोसीजर की भी यहाँ पर बात की गई है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर आपका होने वाला है वो आपके रिटन टेस्ट पर से यहाँ पर होने वाला है और आपकी जो पीएफटी टेस्ट रहेंगी और मेडिकल टेस्ट, इन तीनों टेस्ट पर से आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है। तो आपकी जो रिटन टेस्ट रहेंगी वो ऑनलाइन होंगी, तो वो भी यहाँ पर बताया गया है। Short listing criteria will be based on a higher percentage of marks for a particular examination centre. जब आप उस सेंटर पर जाओगे और वहाँ पर आपका जो रिटन टेस्ट होने वाला है उसमें यदि आप परसेंटेज लेकर आते हो तब आपको यहाँ पर इस रिटन टेस्ट को आप पार कर सकते हो और पास हो जाते हो। जो रिटन टेस्ट एग्जामिनेशन के बारे में यहाँ पर बताया है, जो सिलेबस रहने वाला है वो बताया है, जो आपको सब्जेक्ट्स रहेंगे वो है quantitative aptitude, mathematics, general science, general English, general awareness, current affairs and reasoning. तो इस तरह से सिलेबस भी आपको यहाँ पर बताया है। तो इस पर आपका रिटन टेस्ट रहने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका रहने वाला है। तो जब आप यहाँ पर रिटन टेस्ट पास हो जाते हो तब आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट यहाँ पर रहता है। तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट और एन इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन आपका रहता है। तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट के साथ साथ मेडिकल एग्जामिनेशन आपका रहेगा और उसके बाद में आपको यहाँ पर इस पोस्ट को अप्लाई करने के बाद आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो तीन प्रोसीजर के बाद ही आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है। The testing procedure will be two three days. तो फिजिकल टेस्ट आपका जो होगा उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बताई गई है। तो उसमें आपके पास शूज़ रहना चाहिए, टी शर्ट रहना चाहिए, ट्राउज़र रहना चाहिए जब आप यहाँ पर फिजिकल फिटनेस टेस्ट को आओगे तब। तो जो 1.6 किलोमीटर की आपके यहाँ पर रनिंग रहने वाली है, 7 मिनट में आपको कंप्लीट करना है। 20 स्क्वाट्स रहने वाले हैं, स्क्वाटअप्स उठक बैठक आपको रहने वाले हैं 20, यानी कि 20 उठक बैठक रहने वाले हैं, 10 पुशअप्स रहेंगे आपके। और उसके बाद में आप इस पीएफटी एग्जामिनेशन को पार कर सकते हो, यानी पास हो जाते हो। तो उसी तरह physical challenge candidate are not eligible to apply for this post. यदि आप यहाँ पर रिटन टेस्ट पास कर लेते हो उसके बाद आपका पीएफटी टेस्ट होने वाला है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको इसके जो सेंटर्स रहेंगे वो यहाँ पर बताया है। Candidates who qualify physical fitness test will be required to undergo initial requirement medical examination. उसके बाद में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन आपको होने वाला है, जैसे कि आर्मी के भर्ती में यहाँ पर रहता है उसी तरह। तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन रहेंगी आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएंगी कि आपका रिटन टेस्ट होने के बाद, रिटन टेस्ट आपका सबसे पहले हो जाएगा, उसके बाद में आपको फिजिकल फिटनेस टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, तब आपको उसकी इन्फॉर्मेशन इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएंगी। तो आपके जोन के हिसाब से आपको वहाँ पर ये सेंटर्स मिल जाएंगे और वहाँ पर आपको जाकर ये फिजिकल फिटनेस टेस्ट देना पड़ेगा और कुछ दिनों में आपका मेडिकल फिटनेस मेडिकल टेस्ट भी यहाँ पर हो जाएगा। आगे बताया है और उसकी भी डेट बता दी गई है आपको, मार्च 2021 में ये आपका रह सकता है जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट रहेगा। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर बताया है। तो ई एडमिट कार्ड, जो admit card and latest photograph affixed, आपका एडमिट कार्ड का कॉपी आपको लेकर आना है, तीन तीन एडमिट कार्ड के कॉपी और लेटेस्ट फोटोग्राफ आपको लेकर आना है। आपके एप्लीकेशन फॉर्म के टू कॉपीज आपको लेकर आना है। Original ten pass certificate marksheet आपको लेकर आनी है। और यदि आपने कोई हायर एजुकेशन यहाँ पर परफॉर्म किया होगा, कोई परस्यू किया होगा, या फिर अभी पढ़ रहे होंगे, तो उसका भी कुछ प्रूफ आपको यहाँ पर लेकर आना है और वो आपके साथ यहाँ पर लेकर आना ज़रूरी है। ओरिजिनल रहो या उसकी फ़ोटोकॉपी यहाँ पर रही तो भी चलता है, तो आपको वो लेकर आना ज़रूरी है। आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर आना है और आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो इस तरह से डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर लेकर आना है। और the date of issue of documents वो सात दिसंबर यहाँ पर बताई है। तब तक आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स लेना बहुत ज़रूरी है। जो कैंडिडेट्स को यहाँ पर रिजर्वेशन दिया गया है तो उन्हें यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट लेना बहुत ज़रूरी है। मेडिकल स्टैंडर्ड्स यहाँ पर बताया है तो उसके पहले ये पढ़ लेते हैं। नोट दी गई है, candidates not in possession above documents will not be permit to appear in the written examination. दोस्तों यदि आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स नहीं है जो मैंने यहाँ पर आपको बताया है, वो डॉक्यूमेंट्स यदि नहीं है तो आप रिटन टेस्ट नहीं दे सकते हो। ये डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़रूरी है और आपके पास लेना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों selection of candidate is based on their on the order of merit depending on their performance in written test, physical fitness test and medical examination. तो इस तीनों के बेस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो सकता है, वो मैंने पहले ही बताया। उसी पर से आपका मेरिट लगाया जाएगा और जो मेरिट रहेगा वो आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर दिख जाएगा, मेरिट लिस्ट आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। मेडिकल स्टैंडर्ड्स की यहाँ पर बात की गई है तो हाइट बताइए 157 सेंटीमीटर्स और उसके में चेस्ट बताइए मिनिमम एक्सपांशन 5 सेंटीमीटर, वेट यहाँ पर बताया है वो भी आप पढ़ सकते हो। Height proportionate to height and age plus minus ten percentage acceptable. और हियरिंग नॉर्मल यहाँ पर बताया है। उसी तरह टैटू और विजुअल स्टैंडर्ड्स यहाँ पर बताया गया है, बेटर आए और वर्स आए के लिए। टैटू की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है तो आप इसे पढ़ सकते हो। यदि आपका आपके आंख पर कहीं टैटू होगा तो आप इसे पढ़ सकते हो ध्यान से।
तो उसके बाद में यहाँ पर enrolment of medical examination, initial medical examination for recruitment will be considered only provisional fit subject to fitness in the final medical examination. तो मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में यहाँ पर बताया गया है। और उसके बाद में आता है आपका ट्रेनिंग। तो उसके बाद में यहाँ पर आपका ट्रेनिंग की बात हम कर लेते हैं। तो मेडिकल एग्जामिनेशन जो रहेंगी, applicants declare permanent medically unfit by any arm forces hospital in previous recruitment for the same entry in Indian Coast Guard are advise not to apply. यदि कोई कैंडिडेट है जिसको उन्होंने पहले भी अप्लाई किया है लेकिन वो मेडिकली फिट नहीं है, ऐसा पहले भी वो जब भर्ती देने गए थे तब बताया था उन्हें उस रिक्रूटमेंट वालों ने, तो वो भी कैंडिडेट को यहाँ पर एडवाइस दी जाती है कि उन्होंने इस पोस्ट को अप्लाई नहीं करना चाहिए क्योंकि वो पहले ही यहाँ पर मेडिकली फिट नहीं है। इसके लिए ट्रेनिंग की बात यहाँ पर की गई है। तो अप्रैल 2021 इन्होंने यहाँ पर ये मंथ बताया है, यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग हो सकती है, इस महीने में आपकी ट्रेनिंग हो सकती है। जनरल गाइडलाइंस के यहाँ पर बाद में बात की गई है, सबसे आखिरी में जनरल गाइडलाइंस के यहाँ पर बात की गई है। तो यहाँ पर all original certificates and marksheet which are to be produced at the time of written test will be return to the candidate post verification. तो आपको रिटन टेस्ट के वक्त आपके सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स मार्कशीट्स लेकर आना है और वो वेरीफाई हो जाएंगे वहाँ पर और फिर आपको दिए जाएंगे, तो वो लेकर आना बहुत ज़रूरी है। The candidate selection pertaining to a particular batch is valid for the valid for that batch only. तो यहाँ पर इस तरह से ये इन्फॉर्मेशन बताई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका यहाँ पर परिपूर्ण रहना चाहिए और तब आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। Application received by post will not be accepted. आपको ऑनलाइन ही एप्लीकेशन यहाँ पर करना होगा, पोस्ट के थ्रू आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। Call letter for a final medical examination for enrolment in Indian Coast Guard will be forwarded only initial medical qualified candidates in the selected list. जो कैंडिडेट यहाँ पर सिलेक्ट हो गए हैं उन्हें ही मेडिकल के लिए यहाँ पर आना पड़ेगा, तो वो उनकी लिस्ट आपको मिल जाएंगे इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो वहाँ पर से जो भी कैंडिडेट्स रहेंगे उन्हें इन्फॉर्मेशन आई जाएंगी कि उनका मेडिकल टेस्ट कहाँ पर होने वाला है, उनका फिजिकल फिटनेस टेस्ट कहाँ पर होने वाला है। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर पास हो जाते हैं रिटन टेस्ट, उन्हें इन्फॉर्मेशन आई जाती है ऑनलाइन या फिर उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर वो इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो वहाँ पर आपको जुड़े रहना है उनके ऑफिशियल वेबसाइट से, क्योंकि वहीं पर इन्फॉर्मेशन आती रहती है दोस्तों। तो ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। No inquiry will be entertained regarding recruitment enrolment after a period of 6 month.
Candidates from open schools institute not recognise by government, जो स्कूल्स गवर्नमेंट से रिकग्नाइज नहीं है तो वो यहाँ पर लिए नहीं जाएंगे, उस तरह के कैंडिडेट्स, उस स्कूल्स के कैंडिडेट्स इस यहाँ पर लिए नहीं जाएंगे। तो वो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन आपको बता दी गई है। मोबाइल फ़ोन, तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है, ईमेल एड्रेस है, वो यहाँ पर स्टार्ट रहना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, यानी करंट रहना ज़रूरी है, मोबाइल नंबर आपका चालू रहना ज़रूरी है, क्योंकि उसी पर से आपको यहाँ पर सभी अलर्ट्स सेंड किए जाएंगे। इसके लिए ट्रैवल एक्सपेंसेस यहाँ पर बताया गया है, S C S T candidates who are not employed by the central state government will be reimbursed ordinary second class fare by train, government bus steamer charges as per central government regulations. तो यहाँ पर ट्रैवल एक्सपेंस के बारे में बताया है। Is beyond thirty kilometre from the place testing on production of original tickets. तो उन्हें यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है, जो S C S T category के कैंडिडेट्स है उन्हें यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है यदि वो थर्टी किलोमीटर के बियॉन्ड यहाँ पर प्रवास करते हैं तब। Candidates to see coast guard recruitment website for update. तो यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि अपडेट्स के लिए आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट से जुड़े रहना है, उसके लिए मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने ही वाला हूँ। उसके मैं कॉशन आपको बताया है क्या आपको दक्षता यहाँ पर रखना चाहिए, प्रिकॉशंस क्या लेनी चाहिए वो बताया है। Selection in Indian coast guard is a fair and on merit basis. तो दोस्तों ये जो एग्जामिनेशन है इसको कोई भी पेमेंट आपको करना नहीं है, ऑनलाइन ही पेमेंट करना नहीं है, कोई पेमेंट ही करना नहीं है आपको, फ्री एकदम यहाँ पर इस पोस्ट को अप्लाई कर देना है। तो इस तरह से लास्ट डेट यहाँ पर बता दी गई है, ये वेबसाइट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो दोस्तों इस तरह से मैंने इस रिक्रूटमेंट की डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। यदि आपको कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, और इस वेबसाइट को, इस जो नोटिफिकेशन को आप देख रहे हो इसे आप पढ़ भी सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक आपको मिल जाएंगी, इसे आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। और दोस्तों मेरी तरफ से आपके लिए एक संदेश है, आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपके परिवार को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ आपके दोस्तों को शेयर करिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह के और नए नए वीडियोस यहाँ पर मिलते रहे। तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आपको वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।